तो आज हम बनाने वाले हैं एक कप मूंग की दाल से बहुत ही टेस्टी और करारा एकदम खस्ता नाश्ता। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनाना है। और उसके पहले अगर फर्स्ट टाइम आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल ऑन करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ ना आपको नोटिफिकेशन आए और आप देख पाएँ। तो चलिए पूरा वीडियो को देखिएगा लास्ट तक, मैं दिखाती हूँ आपको। मूंग दाल का नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मूंग के दाल को भिगो लेना है चार घंटा पानी में, उसको अच्छे से धो के और यहाँ पे पीस लिया है हमने। ये जो पीसा हुआ बैटर है इसको मैं दो जगह रखूँगी। एक जगह देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा ली हूँ कप, ये जो बाउल है उसमें, और यहाँ पे दो बाउल में गेहूँ का आटा ली हूँ, उसी में इसको मिक्स कर लेना है। और थोड़ा सा जो मूंग दाल का बैटर है उसको अलग रख लेना है बचा के, और बाद में काम आएगा। यहाँ पे साथ में मैं काला नमक, जीरा, कस्तूरी मेथी और चाट मसाला और इसमें डाल लूँगी सौंफ। अब इसमें डाल लेना है मोयन के लिए तेल। तेल की जगह पे आप घी भी डाल सकते हैं और भी खास्ता बनेगा आपका नाश्ता। तो यहाँ पे इन सबको अच्छे से मिक्स करना है थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए। साथ में ही डाल लेना है नमक। नमक तो हमने पहले ही डाल लिया है, सॉरी। यहाँ पे हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल लेना है। काला नमक या सादा नमक जो भी आपको पसंद हो इसमें डाल सकते हैं। अब यहाँ पे आटा हमने तैयार कर लिया है। आटा तैयार करके यहाँ पे रख लिए हैं और इसको सेट होने के लिए रखने देते हैं। तब तक चलिए इसको हम तैयार करते हैं। ये बैटर में हमने डाल लिया है हल्दी पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसको भी मिक्स करने के बाद चलिए अब आटा तो तैयार ही है। अब यहाँ पे जो गैस प्लेटफॉर्म है इसको हमने अच्छे से साफ़ कर लिया था और यहाँ पे थोड़ा सा मैं तेल लगा ली हूँ ज़मीन पे और इसको बड़ा सा बेल लेना है रोटी की तरह। इसको थोड़ा सा मोटा ही बेलिएगा, मैं बहुत ज़्यादा पतला बेल ली थी तो उठाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था, ये चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे मैं फोक से होल करना भूल गई थी, वो भी आप ज़रूर कीजिएगा, मैं बाद में फिर की थी। हो फोक से जब होल करेंगे ना तो क्या होगा कि आपका पूरी जैसा फूलेगा नहीं और बहुत ही खास्ता बनेगा। अब यहाँ पे कटोरी ली हूँ मैं और कटोरी से इसको पूरी के शेप में हमने कट कर लिया है। अब यहाँ पे एक जाली वाला थाली लेंगे और उसमें हम चार पूरी रखेंगे। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि अब इसका अगला स्टेप क्या है। अगला स्टेप है कि मूंग के दाल से जो हमने बना के रखा हुआ था ना पेस्ट, उसको इसके ऊपर अप्लाई करना है पूरी के ऊपर। और तब तक हम गैस पे कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिए हैं। देखिए ये पानी गर्म हो चुका है तो इस पर अब हम ये थाली रख देंगे और इसको पाँच मिनट तक हम मीडियम आंच पे पकने देंगे, ढक कर ही।
और यहाँ पे आप एक और पूरी की तरह यहाँ पे बेल लीजिएगा। और अगर आपके पास कुकीज़ कटर हो ना, जैसे हार्ट शेप में रहता है और स्टार शेप में रहता है, उससे भी देखिए इस तरह से आप बना सकते हैं अलग अलग डिज़ाइन का। ये बच्चों को बहुत अच्छा लगता है खाने में और देखने में भी पसंद करते हैं बच्चे। तो इस तरह से देखिए हमने कट कर लिया है और इसको भी थोड़ा सा मोटा ही रखना है ताकि उठाने में आराम से ये उठ जाए। तो आपको दोस्तों कैसा लग रहा है मेरा यह तरीका ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट करके। आपका एक एक कमेंट मैं पढ़ती हूँ और रिप्लाई भी करती हूँ, तो आप ऐसा ना सोचें कि मैं कमेंट नहीं पढ़ती हूँ। हर एक कमेंट पे मेरा ध्यान रहता है। यहाँ पे हो गया है तैयार। तो चलिए अब इनको हम गैस से नीचे उतार लेते हैं और तब तक हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे एक दूसरा और उसमें हम डालेंगे तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना, इसको हमें तल लेना है। तो तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है, तो इसको चलिए हम तल लेते हैं। इसको दोनों साइड से उलट पुलट कर अच्छे से एकदम अच्छा करारा गरम मतलब खास्ता होने तक इसको तलना है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा तलने में, पर खाने में बहुत ही यमी लगता है। अगर आप गर्मा गर्म खाएंगे ना तब तो बहुत ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पे इतना सारा हमने तैयार कर लिया है, पर एक तरीका मैं आपको और बताने वाली हूँ, अभी लास्ट तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को। और चटनी हमने किस तरह से बनाया है वो भी मैं बताऊँगी। चटनी का रेसिपी रिकॉर्ड करना मैं भूल गई थी, पर मैं बताऊँगी, बहुत ही आसान तरीका है चटनी बनाने का। यहाँ पे डाइनिंग टेबल पे मैं रखी थी और बहुत ही अच्छा लग रहा था। किसी भी गेस्ट को अगर आप इस तरह से सर्व करके देंगे ना, वो खुश हो जाएंगे। तो चलिए मैं अब अगला तरीका बताती हूँ आपको। सबसे पहले तो ये कुकीज़ वाला इस तरह से कट करके और इसको भी थोड़ा सा हमें गर्म पानी पे बॉयल कर लेना है। जैसे हमने इस पूड़ी को स्टीम पे पकाया था ना पाँच मिनट तक, उसी तरह से इसको भी पका लेना है और फिर उसके बाद इसे ठंडा करके हम तल लेंगे। तो चलिए वो भी मैं दिखाती हूँ। और एक और दूसरा तरीका है, बहुत ही आसान मतलब हो जाएगा। जैसे हम चार चार पूड़ी जो एक साथ किए ना, यहाँ पे बहुत सारा पूड़ी को हम एक ही साथ बेल लेंगे। और पहले इसमें देखिए हमने होल किया है कि होल करने से एक फ़ायदा क्या है ना कि आपका जो पूड़ी है बहुत ही खास्ता बनेगा और पूड़ी जैसा फूलेगा नहीं, फूलना नहीं चाहिए पूड़ी जैसा, इसके लिए हम लोग होल करते हैं। तो यहाँ पे अब जो बैटर है ना, एक ही साथ हम अप्लाई कर लेंगे, देखिए। और इसको हम बॉयल नहीं करेंगे, ये अलग तरीका है। इसको हम गर्म पानी पे पकाएंगे नहीं, इसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट कढ़ाई में हम तलेंगे। मुझे उम्मीद है कि ये नाश्ता आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। कभी भी आपके घर में कोई गेस्ट आए या शाम को मतलब मन करे कि थोड़ा सा चटपटा कुछ खाने का मन कर रहा है टी के साथ, तो आप ये नाश्ता ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए इतना सारा हमने तैयार कर लिया है। अब इसे फटाफट हम तल लेंगे। इसमें क्या है कि आपको टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, इसे उठाना है और बस कढ़ाई में पलट कर डाल देना है। जो दाल लगा हुआ है ना, उस साइड से हमें इसको डालना है, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। उल्टा साइड से हमें डालना है। और देखिए, इसको हमने बॉयल नहीं किया है पानी के भाप पे और इसको डायरेक्ट हमने तल लिया है और ये भी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ था। तो आपको दोनों तरीके हमने बताए हैं, कौन सा तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट करके। यहाँ पे देखिए, इनको भी हमने उबाल लिया था, थोड़ा सा पानी पे हमने पका लिया था और अब चलिए इसको भी मैं तल के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, इसी तरह से इसको भी तल लेना है अच्छे से लाल होने तक। दोनों साइड से पलट पलट कर ज़रूर कीजिएगा इसको फ्राई। बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। तो हाँ दोस्तों, अभी मैं चटनी की रेसिपी के बारे में आपसे बता देती हूँ, क्योंकि चटनी जब मैं बना रही थी, मेरे घर में गेस्ट आने वाले थे तो मैं फटाफट बना रही थी, मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो क्या हुआ था कि सबसे पहले हमने टमाटर को बॉयल कर लिया था, दो टमाटर को एक सीटी कुकर में लगा लिए थे, फटाक से हो गया था बॉयल, और उसके छिलके उतार के उसके कटिंग कर लिए थे और उसमें हमने मिक्स किए थे भुजिया सेव, भुजिया नमकीन सेव हर किसी के घर में रहता ही है, और भुजिया सेव और हरी मिर्च और लहसुन और टमाटर, ये तीनों को मिक्स करके पीस लिया था हमने, बहुत ही यमी और चटनी बना था। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे सारे नाश्ते हो गए हैं तैयार और चटनी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। मुझे इंतज़ार रहता है आपका एक एक कमेंट का, एक एक कमेंट पे मेरा ध्यान रहता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।